इस वीडियो में हम बताने वाले हैं, जब हम Facebook पर अपना नेम चेंज करते हैं, Facebook पर नाम बदलने की कोशिश करते हैं, तो वहाँ पर हमें इस तरीके से लिखा आता है, profile name have can't have character from more than one alphabets. तो इसका क्या मतलब है और इसको कैसे फिक्स करें, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले दोस्तों वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो देखिए, ये प्रॉब्लम उस समय आती है जब आप अपना Facebook पर जो है नाम चेंज कर रहे हैं, बदल रहे हैं। बट जब आप Facebook पर नाम चेंज करते हैं तो गलती हम ये करते हैं कि ऊपर आपका जो फर्स्ट नेम है वो अंग्रेज़ी में रहता है और लास्ट नेम आप जो है हिंदी या फिर अदर भाषा में रखते हैं। देखिए, बेसिकली Facebook का जो नेम चेंजिंग का फंडा है, रूल है, उसके हिसाब से जो है आपको जो भी आप लैंग्वेज इस्तेमाल कर रहे हैं वही लैंग्वेज आपको पूरी तरह से इस्तेमाल करनी है। अगर आप एक ब्रैकेट में जो एक जो है बॉक्स में अंग्रेज़ी लिखोगे, एक बॉक्स में हिंदी लिखोगे, तो उस केस में आपका नेम वैलिड नहीं माना जाता है। ठीक है, यहाँ पर देखिए आपका पहला नेम अगर आपने यहाँ पर अंग्रेज़ी में डाला है तो आपको लास्ट नेम भी अंग्रेज़ी में डालना है। अगर आप पहला नेम जो है उर्दू में लगाते हो और दूसरा किसी अदर भाषा में अंग्रेज़ी में लगाते हो तो वो भी वैलिड नहीं माना जाएगा। बेसिकली कहने का मतलब यही है कि अगर आप एक मतलब कोई एक भाषा में ही आपको अपना पूरा नाम डलवाना होता है। कई सारे लोगों को फैंसी नेम लगाने की लगाने होते हैं, इसलिए उस केस में वो करते क्या है कि फर्स्ट नेम अंग्रेज़ी में रहता है, लास्ट नेम को वो जो है हिंदी भाषा में या फिर किसी अदर लैंग्वेज में लगाते हैं। बट उस केस में जो है इस तरीके से प्रॉब्लम आती है जहाँ पर Facebook हमें नहीं कहता है। तो ठीक है, अगर आप मतलब हिंदी भाषा में ही लगाना चाहते हैं तो उस केस में आप जो बॉक्स है उसमें सभी जगह पर सिर्फ हिंदी में ही टाइप कीजिए, वहाँ पर अंग्रेज़ी लेटर इस्तेमाल ना करें, इंग्लिश का इस्तेमाल ना करें। अगर आप किसी अदर भाषा में, चाहे पंजाबी हो गई, उर्दू हो गया या फिर कोई अदर भाषा मलयालम वगैरह, तो सिर्फ उसी भाषा को पूरी तरह से इस्तेमाल करिएगा। सिर्फ फर्स्ट नेम को इस भाषा में डाल दिया और लास्ट नेम को अलग भाषा में लगा दिया तो उस केस में जो है Facebook आपका नेम को चेंज नहीं करेगा। इसके अलावा कई सारे अकाउंट्स आपने देखे भी होंगे जहाँ पर आपको अलग-अलग तरीके से मतलब लैंग्वेज बेस में अकाउंट मिल भी जाते हैं। ठीक है, <clears throat> but उस केस में क्या होता है, अगर आप किस तरह से स्ट्रिक वगैरह लगाकर, ये पॉसिबल भी है, बट अगर आप करते हैं तो आपका Facebook अकाउंट जो लॉक वगैरह डिसेबल होने के जो चांसेस है वो काफ़ी बढ़ जाएंगे। एंड इस केस में आप जो है वापस से अपने अकाउंट को रिकवर भी नहीं कर पाते। ठीक है, अगर आप सिर्फ नॉर्मल अकाउंट बनाकर छोड़ देना चाहते हैं तो उस केस में आप बना सकते हैं, बट अगर आप उसको इस डेली इस्तेमाल करना चाहेंगे तो उस केस में Facebook आपका अकाउंट लॉक या फिर डिसेबल कर देगा एंड रिकवर करने के लिए हमारे पास ऑप्शन नहीं होंगे उस केस में। तो उम्मीद है आप लोग समझ रहे होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर सकते हैं।